पुझ्ज जूलिला जैनती समारो समिती के सैयोचन में चिटिचन महापर्व के दूसरे दिन शहीद ही मुकालानी की जैनती के अउसर पर डिगगी चौक पर पुषपांजली वदेश फक्तिगीत कारिक्रम किया गया सैयोचक किशन बालानी ने बताया कि वीर क्रांतिकारी शहीद भगत से राजगुरू सुध्देव के शहीद दिवस पर शिद्धान जली उनको भी याद किया गया एं मेरे वतन के लोगों है मुकालानी की शाहदत ना भूल पाएंगे सहीद अन्य देश फक्तिगीत को केजे ग्यानी ने प्रसुद किया शीचन साथवानी ने कहा कि देश के आज़ादी दिलाने के लिए सुधंता सैनानियों के बलिदान से हमें मिली है जिससे हमें राजग शुपेम जगातर बरकरार रखना है अद्दक्षे काउन प्रकाश किष्णानी ने कहा कि राजग जबर में ऐसे महापुर्शों को याद किया जा रहा है एवं युवाओं को उनके कर्तवयों का बोट करवाय जा रहा है हर वर्ष की बाती इस वर्ष भी शहीद हेमु कालानी के जहनती कारिकम के निमित बारते सिंदु सभा और पुझे जूलिला समीती के सामोई कारिकम के निमित कल महाराजादारसेन पर दीबदान का कारिकम पूर संद्या पर दीबदान का कारिकम क्या गया था आज ढिकी चोक पर हेमुक अलानी के कारिक्रम में बागी सारे समाजों को साथ में लेते हुए ये कारिक्रम जहनती का कारिक्रम पुष्पांजली का कारिक्रम रखा गया है इस कारिक्रम के पीछे है तो ये रहता है कि आने वाली जो नई पीड़ी है उसको जिन्होंने अपना सर्वस्व भारत वर्ष के लिए निशावर किया और समाज में भगासिंग चंदर्शेगर आजाद की तरह अपनी कुर्वानिया दियें वो सब याद करें और नहीं पीड़ी उसे प्रेना ले इस कारक्रम के निमित यही उद्देशे रहता है आज हैमुकालाणी की जहनती मना रहे हैं शाहिद हैमुकालाणी की जहनती मना रहे हैं जुलेलाल जहनती समयती समारों द्वारा आज डिगी चोक हैमुकालाणी चोक डिगी बजार में डिगी चोक में आज सिंदू सभा महानगर, सिंदू सभा अजमेर इकाई द्वारा हम सब लोग अजमेर के जितने भी सिंदी समाज के लोग हैं वो लोग आके आज हमुकालानी का चनम उस्तो मना रहे हैं महीं सर्वस सिंधी समाज महासभा की और से शहीद हिमुकालानी की चैनती के उपलक्ष में वैशाली नगर से चोपाटी पर 21 पोधे लगाए गए चैनती के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यह न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिये और इस वीडियो को लाइक को शेयर करें आपको करें अमुले स्क्षसिंग पर 27 अ الإ stokedथियन ओपके लिए चांपके वीडियो़ बंग्स